गुड मॉनिंग बच्चो आज हम करने जा रही है आपकी वोक्षीट नमबर 81 सब्जेक्ट माच्स क्लास 9 हमारी देज 3 फेबरेली के लिए चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वोक्षीट में हमें अब जुपना चैप्टर 13 है सर्फेस एरियाज और वोल्यूम्स यह करना है ज क्या दिया हुआ है एक कून की डायमेटर दी हुई है और आपको स्लांट हाइट दी हुई है ठीक है तो आपको क्या निकालनी है हाइट निकालनी है स्लांट हाइट हाइट भी होती देखो यह होती है और आपको स्लांट हाइट क्या होगी यह होती है आपकी स्लांट हाइट ठीक है यह क्या आपकी radius है तो आपको क्या का given है देखो आपको given है d is equal to 10 cm दिया हुआ है radius d का आदा हो जाएगा 10 का आदा 5 होता है और आपको slant height 13 दी हुई है ठीक है आपको height निकाल लिए तो यह formula होता है slant height का जैसे pythagoras theorem होती है यह pythagoras theorem नित्यों लग सकते हैं क्योंकि यह right angle triangle है तो यह आपकी क्या है जो slant height है क्या है आपकी hypertonus है तो hypertonus का square किसके बराबर होगा base और perpendicular base को h square और r square लिखेंगे हम यहाँ पे तो यहाँ पे जो la slant height 13 given है तो 13 का square is equal to h square और radius आपको 5 हमने निकाली तिया भी given है ठीक है तो यहाँ से 13 का square 169 है इधर 5 का square 25 है तो height हमें निकालनी है तो क्या होगा इनको minus करेंगी हमारा answer आएगा 144 और 144 होता है 12 का square तो हमारा answer आजएगा a part height कितनी है 12 cm तो question number one का answer है first 12 cm second question है find the area of a confess required for corical tent of slant height given है और base की radius given है radius given है slant height given है area निकालना है क्या area होता है क्या area क्या होता है क्या होता है क्या area क्या होता है पाई आरेल तो सब कुछ given है radius given है हमी और L given है बस यहां पे 7 से 7 कट गें 22 तूसा 44 मीटर स्क्वेर तो answer क्या आजएगा answer A कितना easy question है second का भी क्या जाएगा हमारा answer A ठीक है फिर हम चलते question no.3 पर question no.3 है हमारा the total surface area of a right circular cone having radius दे रखिये और slant height दे रखिये ठीक है total surface area निकालना है ठीक है तो total surface area पहले formula पता होना चाहिए क्या होता है total surface area का formula यह होता है pi r l में आपको एक radius और add करनी है pi r l curved surface area है और अगर आपको निकालना है total surface area तो plus r कर दो L के साथ ठीक है तो question no.3 का answer A first हो जाएगा अब देखो fourth question fourth question is area of a base of a right circular cone having radius 3.5 cm जो area है base का of a right circular cone के जिसकी radius 3.5 cm है तो देखो radius given है area निकालना है area क्या होता है क्या होता है क्या होता है बताओ यहां पर area base का पूछा है ठीक है base का area पूछा है क्या होगा यह आपका cone है कोन में यह नीचे area क्या होता है यह आपका circle होता है न सरकल का area क्या होता है पायर square होता है circle का area तो और radius तो अपको given है 3.5 मैंने 3.5 और 3.5 लिखा है point हटा के नीचे 10 लिख दिया यहां पर point हटा के हमने यह नीचे 10 लिख दिया इसको काट दो 7 से 35 गया 5 पर 5 से 10 कट दिया 2 पर 2 से 22 कट दिया 11 पर तो 35 11 से 385 होता है नीचे आपका 10 है तो नीचे 10 है तो point लग जाएगा 38.5 cm2 तो क्या हो जाएगा question no.4 का question 4 का b part 38.5 cm2 अब next चलो next question है question no.5 है in the given figure यह आपको figure दे रखिए इसमें आपको क्या करना है इसका area निकालना है curved surface area और total surface area बहुत यह देखो base का area निकालना है base का area क्या है pi r square हो जाएगा 7 into 7 कितना हो गया यह 5 को मैं 22 by 7 लिग दू 7 से 7 कट गया तो 22 by 7 22 multiply 7 आपका answer हो जाएगा कितना होता है इसी तरीके से यह क्या है आपको height दे रखिए है height दे रखिए slant height नहीं है तो slant height आपको निकालनी पड़ेगी total surface area में और इसमें जरूत पड़ेगी तो देखो question no.5 कैसे करोगे question no.5 का first part मैं आपको explain कर चुगी थी थी ना pi r square 22 multiply 7 154 cm square रहता है तो second मैं में curved surface area निकालना था pi r l, l हमें नहीं पता ठीक क्योंकि हमें height दी हुए और radius दी हुए है तो हम क्या निकालेंगे हम l निकालेंगे l किससे निकालेंगे l square is equal to h square plus r square ठीक है बहुत easy है बस आपको दो तीन formula करने है सारे questions हो जाएंगे तो h का square क्या होता है 24 का square यहाँ पर आपको height क्योंकि given है और r का square जो radius है 7 का square बस इसको solve कर दो तबकि जो length है वो क्या जाएगी 25 cm रहेगी तो pi r l radius 7 थी और l 25 हा गया 7 से 7 कट गया 22 25 कितना होता है 550 cm square curve surface area भी निकल गया total surface area क्या होता है l में बस r add कर दो ठीक है l कितना है 25 है 25 में r add कर दिया 7 बस अब 7 से 7 कट गया 25 plus 7 32 22 multiply 32 704 cm square answer हो गया ठीक है तो यह हो गया question number 5 का हमारे जो तीनों पार्ट है ठीक है now question number 6 question 6 है रजक uses a thick sheet of paper and prepares a cap in the shape of a cone जो रजक है उसने एक sheet ली है और उससे cap बना यह sheet से एक cap बना दी कौन shape में radius दे रखी है cap की 6 cm और height दे रखी है 8 cm तो area निकालना है cap का तो area राम से अब निकाल सकते हूं क्या होता है कैसे निकालोगी area तो pi rl होता है ठीक है pi rl होता है तो radius हमें क्या given है radius हमें 6 given है लेकिन l given नहीं है height दे रखी थी हमें 8 height 8 दे रखी थी radius हमारी 6 है तो l तो में निकालोगी ठीक है 188.57 cm2 यह होगी आपका question number 6 now question number 7 question 7 find the surface area of conical cap having height equal to the diameter of base and slant height is आपको क्या दे रखा है conical cap का area निकालना surface area निकालना है जिसकी height है वो base जो diameter है base का और slant height के जो slant height है मतलब जो base का diameter है उसके equal height और slant height है वो आपको given है ठीक है तो surface area निकालना है तो सबसे पहले क्या क्या पता होना चाहिए radius तो पता होनी चाहिए ना क्योंकि formula होता है pi rl formula होता है तो आपको slant height तो दे रखिए l आपको दे रखा लेकिन r तो नहीं बता ना तो r हम निकालेंगे जो हमें relationship दे रखा है h हमारा diameter के बराबर है यह हमें दे रखा है तो h है वो diameter क्या होता है double of radius तो मैंने d के जिए 2r लिख दिया ठीक है और length जो आपको slant height है वो तो आपको दे रखिए 7 root 5 तो यहां से formula से यहां से में निकाल लूँगी अपनी radius l square is equal to h square plus r square जो h square है वो किसके equal है 2r के equal है तो 2r क square plus r square कितने होगी 4r square plus r square 5r square होगी और 7 root 5 का जो आपका square है वो 245 आएगा कैसे आएगा 7 root 5 का square करना है तो 7 का भी square करो और root 5 का भी square करो ठीक है root 5 का भी square करो 7 7s are 49 और root 5 और root 5 क्या होता है 5 होता है तो 49 5s कितना होता है 245 होता है ठीक है आगे आपको समझ अब 245 है इधर 5 इसके साथ multiply में इधर आखे divide में हो जाएगा तो 49 r square आए 49 किसका square होता है 7 का square होता है तो radius आ गई 7 तो यहां पे radius की 7 लिख दो 7 से 7 कट हो गया तो 22 7 जा कितन हुआ है curved surface area iconical tent का ठीक है इतना है अगर कोस्ट है canvas की 17 पर square meter है तो आपको total cost of निकालना है canvas का यह तो बहुत easy इस भी तो formula ही नहीं लगना सिर्फ सीधा सीधा multiply करना है total area देदी आपको और cost देदी 1 पर meter के लिए 1 के लिए 17 है तो इतने के लिए होगी कितनी होगी इन दोनो आपका question no.8 है now question no.9 question no.9 is the slant height and base diameter of a conical tom are 25 meter and 14 meter respectively जो slant height है और base diameter है वो कितना है 25 meter 14 meter respectively to find the cost of white washing its curved surface area at the rate of 210 per 100 meter square 100 meter square के लिए 210 रुपे लगते है तो total इसके लिए कितने लगेंगे conical tom के लिए तो सबसे पहले conical tom का area पता होना चाहिए तब ही तो पता लगेगा कितने रुपे लगेंगे और उसके लिए आपको क्या दे रखा है area निकालने के लिए आपको slant height L दे रखा है 9 meter दे रखा है तो radius निकल जाएगी 14 की half 7 तो हमारे पास क्या नहीं है height नहीं है हां तो हमें height चाहिए इसमें तो हाइट तो चाहिए ही न क्योंकि जो curved surface ए रहा होते वह तो पाई आर एल होता है हमें height की जरूरत ही नहीं है सब कुछ तो हमें दे रखा है radius क्या होगी 14 की आप 7 cm radius लिख दी ल हमारे 25 गिवन है 7 से 7 कट ओगे 22 25 को मुल्टिप्लाइ करेंगे 550 m2 कोस्ट ओव वाइट वाइट वाइटो निकाली है अब देखो 100 नमबर 10 पर question 10 है a joker's cap is in the form of right circular cone of base radius 7 cm and height 24 cm जो joker की cap है वो right circular cone के shape में जिसकी आपको radius दे रखिये 7 और आपको pi r l होगा ठीक है pi r l अब l तो given नहीं था h और आपको r given था तो ल तो इस formula से निकाल लेंगी ठीक है निकाल सकते हो ना number 10 now question number 11 question 11 में दिया हुआ है आपको area निकालना है base का right circular cone का जो sorry दे रखा है area of base आपको दे रखा है मतलब area of base क्या होता है base तो अपका circle की shape होता है pi r square किसके बराबर दे रखा है 9 pipe के बराबर तो pi से pi कट गई तो r square is equal to 9 और r कितना है r तो हमारा 3 आया radius आपकी 3 है height आपकी 4 है height आपकी 4 है total surface area निकालना है कोन का क्या होगा total surface area pi r l l के साथ r plus में गड़ना है आपके l तो है नहीं लेकिन हमारे पास height और radius है तो l तो हम निकाल लेंगे तो यह दिखो आपका 11th question आपका l square is equal to h square plus r square है h given है और r आपको given है तो आप क्या करोगे यहां से 16 plus 9 25 होता है 5 का square तो आपकी तो यहां से टोटल surface area है कोन का यह होता है तो यहां से आपके पास radius given है और आपके पास लांटाइट given है सब कुछ given है तो आप सिंप्लेस को solve कर दो तो यहां से क्या आ जाएगा 22 by 7 3 multiply 5 plus 3 8 होता है तो इसको आप multiply करोगे तो उपर आएगा 528 नीचे आएगा 7 solve करोगे तो आंसर आएगा 75.428 cm2 approximately ठीक है इसके आसपास तो यह हो गया question number 11 अब question 12 देखो जिसमें आपको क्या निकालना है question 12 में हमें करना है if the curved surface area of right circular cone is 48 pi अगर जो curved surface area has right circular cone का 48 pi और slant height 4 cm दी हुई है तो radius निकालना है आपको base की ठीक है निकाल सकते हैं निकाल सकते हैं क्योंकि जो curved surface area 48 pi के equal दिवा हो है तो curved surface area तो pi rl होता है ठीक है ठीक है तो यह था 12th question जो हमारी work sheet का last question था तो यह 12 questions आज आपकी work sheet में given थे जो हमने complete कर लिये बहुत easy questions थे और मतलब direct formula करना था हमें put करना था values रखने थी कुछ नहीं करना था बहुत easy थी work sheet फिर भी कोई भी doubt है आपको तो आप comment section में मुझसे पूछ सकते है और अगर आपको video अच्छी लगे तो channel को subscribe कर सकते है video को like कर सकते है thank you and have a great day God bless you